Good morning everyone. Today I am present here to give you a little bit knowledge whatever needed for a competitive exam regarding our Mughal Emperor and the founder of Mughal Emperor in India, Babur. मैं बाबर के बारे में आप लोगों को आज थोड़ा बहुत शॉर्ट knowledge देना चाहता हूँ जो कि हमारे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। बाबर, इनका शासनकाल था 1526 से लेके 1530 तक, जो कि फोर इयर्स ऑफ रूल था। और ये लूटने आए थे हमारे दिल्ली में। सबसे पहले ये अटैक किए थे दिल्ली में और ये इनको दिल्ली लूटना था, लेकिन ये वहाँ के एनवायरनमेंट, वहाँ की सर्दी वाली जो एनवायरनमेंट था, उन्हीं के वजह से वहाँ पे अपना जो एम्पायर है, अपना जो शासन है वहाँ पे शुरू कर दिए। कहाँ से आए थे ये? कम फ्रॉम, मैं पूरी तरीके से नहीं लिख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से नोट्स बना सकते हैं। ये कैम फ्रॉम फरगना से आए थे, जो कि Kabul में स्थित है, Kabul की फरगना से आए थे। Then ये अपने जीवन काल में चार युद्ध लड़े थे, फोर वार। कौन कौन सा था? पहले 1526 में लड़े थे, फिर 1527 में लड़े थे, then 1528 में, then 1529, then 1530 में इनका डेथ हो गया था। तो 1526 में जो लड़े थे उसको कहा जाता है Battle of Panipat. Then किसके साथ लड़े थे ये? ये क्वेश्चन में आता है कि कब लड़े थे और उस युद्ध को क्या कहा जाता है और किसके साथ लड़े थे, तो हम वही भी जानते हैं। तो ये लड़े थे Ibrahim Lodi के साथ। Then 1527 ये लड़े थे बैटल ऑफ खानुआ। ये लड़े थे किसके साथ? राणा संगा। ये पहला, पहला युद्ध 1526 में ये Ibrahim Lodi के साथ लड़े थे एंड सेकंड वार ये राणा संगा के साथ लड़े थे, राणा संगा, राणा संगा के साथ। Then 1528 में ये लड़े थे बैटल ऑफ चंदावर। हर साल में एक एक युद्ध ये लड़े थे। ये लड़े थे मेदिनी रॉय के साथ, मेदिनी रॉय। एंड लास्ट वन जो कि 1529 में इनके जीवन काल का सबसे आखिरी युद्ध था। ये भी क्वेश्चन में आता है कि बाबर की सबसे लास्ट युद्ध और आखिरी युद्ध कौन सा था? Battle of Ghaghara, battle of Ghaghara.
ये लड़े थे अफगान के साथ, जो अफगानी लुटेरे थे उनके साथ लड़े थे और फिर 1530 में इनका डेथ हो गया था। तो सबसे खास बात यह है कि ये किसी भी युद्ध में नहीं हारे थे, ये सारे युद्ध में जीत के ही आए थे। देन नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है, इनका एक ऑटोबायोग्राफी था, मतलब ये अपनी जीवन काल में क्या-क्या कर रहे हैं वो खुद लिख रहे थे, ऑटोबायोग्राफी। इनका एक ऑटोबायोग्राफी था जो कि ये खुद लिखते थे। उस ऑटोबायोग्राफी का नाम था बाबरनामा और ये था टर्किश लैंग्वेज में। कौन सी लैंग्वेज में ये लिखा हुआ था तो बोलेंगे तो आप टर्किश लैंग्वेज कह सकते हो। लेकिन इस बाबरनामा को ये ट्रांसलेट किए थे पर्शियन में। कौन ट्रांसलेट किए थे? अब्दुल रहीम खान। अब्दुल रहीम खान इसको ट्रांसलेट किए थे कौन सी लैंग्वेज में? पर्शियन लैंग्वेज में। मतलब पूरे टर्किश लैंग्वेज में लिखा हुआ बाबरनामा को ये पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किए थे और उसको एक दूसरा नाम दिए थे, उसको रीनेम किए थे, जिसका है तुज़के बाबरी। पर्शियन में ट्रांसलेट करके उसको रीनेम किए थे और उसका नाम दिए थे तुज़के बाबरी। क्वेश्चन अगर ये आए कि बाबरनामा का दूसरा नाम क्या है, बाबरनामा का दूसरा नाम क्या है, तो बोल सकते हैं आप तुज़के बाबरी। ओके, उसके बाद और एक चीज़ भी आता है हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, जो कि उन्होंने एक मॉस्क मतलब मस्जिद बनाए थे, उसका नाम है बाबरी मॉस्क। बाबरी मस्जिद भी कह सकते हैं, बाबरी मॉस्क भी कह सकते हैं। वो 1528 से शुरू होके 1529 में ख़त्म हुआ था और उसका आर्किटेक्ट मतलब जो बनाए थे डिजाइनर, उनका नाम था मीर बाकी। आर्किटेक्ट जो है, जो उसका डिजाइन करके बनाए थे, उसका नाम है मीर बाकी। देन ये अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज, दिल्ली में जो ऑफिशियल लैंग्वेज था, इनका ऑफिशियल लैंग्वेज था टर्किश।
जिस भाषा में बाबर ने अपनी बाबरनामा लिखे थे। बट मुग़ल पहले दिल्ली में इसका ऑफिशियल लैंग्वेज था टर्किश, बट मुग़ल एम्परर जो आए बाबर, दिल्ली का ऑफिशियल लैंग्वेज चेंज करके उसको पर्शियन कर दिए, पर्शियन लैंग्वेज चेंज कर दिए। पहले तो टर्किश था, फिर पर्शियन हो गया। देन बाबरनामा, बाबरनामा जो लिखे थे किसके बारे में ज़्यादा बताया गया था, मतलब हमारे किस भारतीय शासक को वो सबसे पावरफुल मानते थे, उनका नाम था कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय जी को वो पावरफुल इंडियन एम्परर बोल के मानते थे। और वो थे कृष्णदेव राय कौन से डायनेस्टी से, से तालवा डायनेस्टी, मतलब तालवा वंश से वो बिलोंग करते थे। एंड वो कहाँ के राजा थे कृष्णदेव राय? विजयनगर। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से नोट्स बना सकते हो। विजयनगर से वो आए थे। एंड सबसे कम बाबरनामा में, मतलब लेस डिस्क्रिप्शन, सबसे कम किस बारे में बताया गया था? वो वार्स के बारे में, अपनी युद्ध के बारे में। वो वार के बारे में इसीलिए बताए थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि सबको वार करके अपनी जीवन काल को व्यतीत करना है। युद्ध वो नहीं चाहते थे, लेकिन वो अपनी जीवन में चार युद्ध लड़े हैं। Battle of Panipat, battle of Khanwa, battle of Chandawar, battle of Ghaghara, सारे में जीते थे। और वो अपनी बाबरनामा में बहुत कम इसके बारे में बताए थे। अगर क्वेश्चन आए तो बाबरनामा में सबसे कम किसके बारे में बताया गया है, तो आप कह सकते हो वार। और कौन से राजा के बारे में वो सबसे पावरफुल मानते थे और बताए थे, वो कह सकते हो कृष्णदेव राय, जो कि तालवा डायनेस्टी से है और वो विजयनगर से बिलोंग करते थे। जितना क्वेश्चन बन सकता था बाबर के बारे में इस शॉर्ट वीडियो में मैंने आपको बता दिया है। और दूसरे एम्परर जैसे कि Humayun, Akbar, Jehangir, Shah jahan, औरंगजेब के बारे में जानने के लिए हम दूसरा वीडियो अपलोड किए हैं, उसी पे आप जाके देख सकते हैं। Okay, thank you for watching this video. Have a beautiful day, take care.